अब मेरे पास question number 2 है, बिल्कुल easy question number 2 है, objective के लिहाज से भी और short questions के लिहाज से भी जस एक line की इसका answer होगा, हमने क्यार करने हैं, जो मेरे पास जहां पे question number 2 के 8 parts से हम इनके conjugate find करने है, simple मेरे पास है conjugate, conjugate of जो भी number होगा, मैं कहता हूँ के मेरे पास 2 plus 3 का square root है, ठीक है, मुझे कहा जाती है, इसका conjugate दीजी, तो हम क्या कर लेगे, conjugate आपने 2 point, यानि 2 chapter में भी आपने पढ़ा था, यह 5 में 6 में भी, कि conjugate क्या करता है, जो center में value हो, उसको वो change कर देता है, यानि, अगर minus है तो plus कर लेगा, plus है तो यह minus कर लेगा, यानि अगर मेरे पास यह question minus में होता, तो conjugate क्या कर लेता है, minus को वो plus कर लेता है, यह इसका है first method के, जो भी part आपके पास given होगा, उसका अपने sign change कर लेना है, plus को भी मानिस कर लेगा, और minus को वो plus कर लेगा, या कि आप simple कह दें कि conjugate of 2 plus 3 का square root is equal to dash, या बाढ ले कि आप उस concept यहां पे mention कर सकते हो, आपके मर्जी होगी, अब हम इसमें से 2-3 parts कर लेते हैं, कि सारे ही same है, question number 2 है, 4.4 का है, जैसे first part है में पास, 3 plus 7 का square root, जी, अब हमने इसका क्या लेने है, conjugate लेने है, तो हम इसको बार नहीं लेता है, मैं यहां पे simple लेता हूं, conjugate of 3 plus 7 का square root is equal to 3 minus 7 का square, इसका क्या है, answer है, वो just क्या कर लेगा, प्लस को वो, यहां पे minus कर देगा, same as the second part, third part है, जो भी part आप करना चाहते हैं, यासे आपके पास six part है, क्योंकि य इसे parts हैं, जो सारी ही same है, just हमने, यहां पे sign change करने है, तो 4 minus 3 conjugate, इसका क्या answer देगा, conjugate 4 plus 15 का square root, इस तरह हम यह सारे parts इसली कर सकते हैं, आप में सिरफ क्या करने है, इनके sign को change करने है, अगर हम last part करने, इसका 8 part जो है, हमने conjugate लाना है, 9 plus 2 का square root, जब मैं इसका conjugate लोंगा, त plus को क्या कर देगा, यहां पर minus कर लेगा, तो यह question बटो हमारा complete हो चुक है, जो बिल्कुल easy है, अब मेरे पास question जो 3 है, यह important है paper के लिहासे, short question के लिहासे भी, यहां से मेरे पास question start हो रहे है important, 3, 4, 5, 6, सारी के सारे, 3 के 3 parts से मैं कोश्य करूँगा, 3 के 3 parts आपको करवाओ, if x is equal to, first part हम करें, if x is equal to, 2 minus 3 के root, then find 1 over x, जी, तो 1 over x वो कहते हैं, इसकी क्या find कीजिए, value find कीजिए, तो हम क्या कर रहे हैं, given data मेरे पास है, यहां से में इसको solve कर रहा हूँ, x is equal to 2 minus 3 के root, तो हमने क्या find करना 1 over x, अब क्या करूँग, मैं 1 से measures कर लिया, x, x की is equal है, 2 minus 3 के root की is equal है, अब जब हमने 4 के, जो question हमने किया था, first part किये थे, यानि आपने सबसे पहले क्या करना है, x की जगा के उसकी value पूट करने लिए, then आगे आपने इसको क्या करने, solve करने है, क्योंकि हमने पता है, कि denominator में मुझे कभी भी इसके root की value नहीं चाहिए होती है, हमने इसको numerator में लेके जाना है, तो denominator को numerator में लेकी जाने का method हमने क्या सीख हो है, first question में, कि हमने इसका conjugate लेकि इसको multiply और divide करने है, यानि हमने denominator को क्या करना होगा है, यहां पर, here रेक्स करना है, then जो answer होगा हो, मेरे पास 1 over x का होगा, तो सबसे पहले, 1 over x कर ले, हम हम यहां पर क्या कर रहे है, अब मेरे पास value क्या बनी है, 1 over 2 minus 3 का स्कुरूड अब है, इसका हम क्या ले रहे हैं, conjugate ले रहे हैं, तो conjugate क्या करेगा, minus को प्लस कर लेगा, इसी नमबर को आपने प्लस भी करना है, और divide भी करना है, ठीक है, यहां इसली कर रहे हैं, आगे, next, क् मेरे पास divide में जो denominator है, उसमें एक ऐसा number आया है, जो square root में है, तो square root हमें divide पे नहीं चाहिए होता है, हमने उसको यहां पर denominator को numerator में लेके जाना होते हैं, उसका method क्या होता है, मेरे पास, the right slice करना होते हैं, तो right slice कैसे करते हैं, जो divide में नमबर है, उसका conjugate लेगी, उसको आप 3 square root आप यहां पर देखें, a-b और a-b का 4 plus use हो रहा है, जो को स्केर 1 के पार्ट में बार बार use हुआ था, तो क्या answer होते है, a-b का square, now is equal to same as bc रहा, हम इसको यहां पर कर लेते है, 2 plus 3 का square root over 2 का square मेरे पास होगा, 4, square से square root का 2 हो, तो बाकि यहां पर क्या बज़ती, तो 4 plus 3 का square root over 1, now 2 plus 3 का square root यह, इसका answer है, 1 over x का, now 1 over x is equal to 2 plus 3 का square root, यह मेरे पास question number 3 का first part complete हो चुक है, now second part, if x is equal to 4 minus 17 का square root, then find the value of 1 over x, जी, same as it is, आपने ऐसी करना है, 1 over x पहले mention करना है, 1, x की जगा आप तो उसका number put कीजिएगा, यह देखें, अब भी मेरे पास divide में denominator में एक ऐसा number आया है, जो square root में है, तो हम इसको यहां पर क्या कर रहे है, और I slice कर रहे हैं, पास two same है, last two same और एक मानिस को और एक plus का, तो क्या formula मेरे पास A का square और मानिस B का भी square से square root कैंसल हुआ, तो 4 plus 17 का square root over 4 का square मेरे पास होगा, 16 मानिस 17 का square root से square कटू है, तो बाकि यहां पर क्या बचा हुआ है, 17 बचा हुआ है, अब next आप करने ही, इसको 4 plus 17 का square root over 16 मानिस 17 इसी कोड़ मानिस 1 होते है, तो हम कह सकते हैं, जी 1 over x is equal to minus 4 plus 17 का square root, मानिस 1 यहां से, मैंने यहां पर इसको लिख लिख ले है, अब यह भी इसका answer बिल्कुल correct है, अगर आप इसको आगी करना चाहते हैं, तो मानिस को अंदर क्या कर लेजिए, तो जो आप चाहें, answer इसका mention कर सकते, last part इसके है, if x is equal to 3 का square root plus 2 हो, तो then find also 1 over x, जी, no, इसमें हमने find करने है, change है इसमें, इसमें हमने find करने x plus 1 over x, x plus 1 over x हमने find करने है, अब क्या करने है, x और 1 over x को हमने plus करने है, x मेरे पास है, 1 over x नहीं है, यहां पर स्केरूट वाली वैल्यू आई है तो हम इसको क्या कर रहे हैं यहां पर इसको क्या कर रहे हैं और 3 का स्केरूट प्लस 2 क्या से देगा अब नुमिनेटर से मंतिपलाई है और डिनोमिनेटर में मेरे पास-1 कर प्रेकर स्केरूट कर वाल neighboring तो kit इस केस इसके रूट का 3-2 का स्केर हो जाएगा 4 तो मैं इसको कह सकता हूं कि 3 का स्केर माइनस 2 over 3-4 is equal to minus 1 अब माइनस का अब यहां पर लिख लीजी 3 का स्केर माइनस 2 हम इसको ऐसे कर सकते हैं डिवाइट का 1 है तो फतम हो जाएगा माइनस को जब आब अब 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 क्या करेंगे तो मैं इसको यहां पर कुशिच करूंगा तो मैं इसको यहां पर कम्लीट कर लेते हैं सबस्क्राइब सब्सक्राइब करें तो इस तरह हम ने यह को सब्सक्राइब कर लिए जो मैंने सारे के सारी पार्स आपको यहां पर सब्सक्राइब कर लिए जाई हैं